अभी सब्सक्राइब कीजिए माई टैक्स अपोर्ट चैनल को और बेल आइकुन को दबाईए ताकि हम आप तक पहुँचा सकें लेटेस टेक्निकल वीडियो सबसे पहले हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई टैक्स अपोर्ट चैनल फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉपिराइट कंटेंट आइडी क्लेम को लेकर कई बार क्या होता है जैसे हम अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं और जैसी पब्लिश करते हैं तो हमारी वीडियो पे आ जाता है content ID copyright claim इससे क्या होता है friends हमारी वीडियो monetize से demonetize हो जाती है तो वीडियो को monetize करने के लिए या तो फिर हमें अपना revenue share करना पड़ता है या फिर वो content ID जो match हो रही है हमारे song में उसको हमें अपनी वीडियो में से remove करना होता है तो इसके कई method है मैं आपको अभी live tactical करके दिखाने वाला हूँ तो अगर आप जानना चाहते है content ID claim को किस तरह से हम remove कर सकते हैं अपनी वीडियो से साथ ही इसका revenue share कैसे करते हैं तो इस सब के बारे में जानने के लिए आपको इस वीडियो को देखना हूँगा लाश्ट तक तो चली फ्रेंड्स अब मैं अपने चैनल पे टू वीडियो ऐसे upload करूँगा जिसमें की song मैंने mix के हुए है तो 100% दोनों ही वीडियो पे copyright content ID claim जरूर आएगा इसके बाद friends मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से हम अपने song के review ने को share कर सकते हैं साथ ही हम चाहे हैं तो copyright content ID claim को भी remove कर सकते हैं तो चली अब वीडियो को upload कर लेते हैं और यहां से लो मान लिया demo को select कर लेते हैं तो friends यह एक song है जो कि मैंने single application से record किया था तो इसकी content ID भी 100% match हो जाएगी यहां processing done हो चुकी है और आप मेरे पास एक mail आ चुका तो चली मैं आपको एक mail दिखा दे रहा हूं आप देख सकते हैं यहां पर हमें एक mail आया है जिसमें लिखा हुआ है यहां पर बहुत कुछ लिखा हुआ है तो फ्लाल यह हमारी वीडियो पर content ID claim आ चुका है साथ यहां पर लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है साथ अगर आप नीचे देखें तो यहां पर लिखा हुआ है यहां पर हमारी वीडियो पर copyright content ID claim तो आ चुका है लेकिन इससे हमारे चैनल के status पर कोई भी फर्क पढ़ने वाला नहीं है तो YouTube हमारे चैनल को पैनलाइज नहीं करेगा तो चलिए हम चलते हैं वीडियो मेनेजर में आप देख सकते हैं यहां पर हमें copyright content ID claim आ चुका है और यहां पर लिख के आ चुका है include copyrighted content साथ ही आप देखेंगे तो यहां पर हमारी वीडियो automatic monetize भी हो चुकी है मतलब कि हमारी वीडियो पर copyright claim आ चुका है लेकिन हमारा revenue automatic share हो चुका है तो अपसे पहले friends में आपको बता दूँ यहां पर हमारा जो revenue था वो automatically share नहीं होता था लेकिन आज जी मैंने वीडियो upload किया तो यहां पर यह इसका जो revenue था वो automatic share हो चुका है तो चलिए यहां से फिलाल हम फिर भी include copyright content पे क्लिक करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं your sharing revenue on this video copyright content was found in your video you are monetized this video and sharing revenue with the copyright owner तो friends यहां पर फिलाल मुझको कुछ भी नहीं करना पड़ा यहां पर जो हमारी video का revenue था वो automatic share हो चुका है जो भी इस song का owner है उसके लिए इससे पहले क्या होता था friends हमारी video पे अगर copyright content ID claim आता था तो हमें revenue का यहां पर option मिलता था जहां पर आप देख सकते हैं share revenue from ads तो यहां पर हमें click करके यहां से इसको activate करना होता था लेकिन अब हमको यहां पर कुछ भी नहीं करना पड़ता है अगर हमारी video sharing revenue के लिए eligible है तो YouTube हमारी video का revenue automatic share कर देता है इसके लब friends अगर आपको लगता है कि यह video आप ही का है इसमें कोई भी copyright claim नहीं आना चाहिए था और यह video का owner कोई और नहीं बलकि आप हो तो यहां से आप file a dispute पे click करके एक request कर सकते हैं जिसे YouTube creators manually देखेंगे और उनको लगेगा कि यह video आपका है आप इसके owner है तो फिर वो क्या करेंगी यहां से copyright content id claim को हटा देंगे तो जिन लोग के revenue share से related question थे तो मुझे उमीद है उनकी सारी query clear हो चुकी होगी तो friends अगर आपका song revenue sharing के लिए eligible है तो YouTube आपके song का revenue automatic owner के साथ share कर देगा इसके लिए आपको manually अब कुछ भी नहीं करना होगा तो चलिए हम बात कर लेते हैं उन लोग की जिनकी video पे content id claim तो आता है लेकिन उनका video monetization के लिए eligible नहीं होता है या फिर कहें तो sharing revenue के लिए eligible नहीं होता है तो ऐसे मैं उन लोग को क्या करना चाहिए वैसे तो मैं एक video और upload करने वाला था लेकिन friend मेरे पास इस condition का एक video upload है जो कि मैंने कल ही upload किया है तो ना तो वो monetization के लिए eligible है ना ही sharing revenue के लिए eligible है तो ऐसे मैं हम उस video का करें क्या चलि मैं आपको दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं ये video मैंने कल upload किया था इसमें मैंने single small application से two song record किये थे और ये मैंने अपने channel पे upload किया था तो friends आपको लगता होगा कि ये video monetize है इसका पैसा मुझे मिलेगा तो ऐसा कुछ नहीं है friends ये video monetization के लिए eligible नहीं है sharing review के लिए भी eligible नहीं है लेकिन मैंने इस video को यहाँ पर upload ही रहने दिया मैं चाहता तो इस video को delete भी कर सकता था तो फलाल मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से हम इस type के video को भी monetize कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर include copyright claim पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते है monetization के सामने लिखा हुआ monetized by claimant तो यह videos पूरी तरह से content ID owner ने इसको monetize किया हुआ है तो इस पर जो भी add आ रहे हैं जो भी कुछ आ रहा है तो इसका जो भी पैसा बनेगा वह जाएगा इसके owner के पास मुझे इसका कुछ भी मिलने वाला नहीं है मैं चाहूं तो यहाँ से आप देख सकते हैं नीची की side में हमें यहाँ पर remove song का option नज़र आ रहा है तो मैं अगर चाहूं तो यहाँ से remove कर सकता हूं इस song को जो भी इसमें content ID मैच हो रही है उसके बाद यहाँ से जैसी वो song remove हो जाएगा तो यह video monetize हो जाएगा मेरे channel पे और इसका जो भी review नहीं होगा वो मुझे मिलेगा तो यहाँ पर आपके पास two option है तो आप चाहें तो जितना भी part आपके वीडियो में content ID से match होता है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते है detail के नीचे content है और content के नीचे यहाँ पर एक during भी आपको नज़र आएगा तो इसका जो भी review वो हमको मिलने लगेगा साथ ही अगर आपको यह लगता है कि यह video आपका है इसके owner आप है तो यहाँ से आप file a dispute पे click करके एक request कर सकते हैं अगर यहाँ पर आप video manager में जाएंगे तो यहाँ पर आपको green dollar भी नज़र नहीं आएगा तो इस type की video के लिए आपके पास cable एक ही option है यहाँ से आप remove song पे click करके जो भी part आपका content id से match हो रहा है तो आप cable उसको remove करके इस पूरे video को monetize कर सकते हैं और आप चाहें तो इस video को इसी तरह से अपने channel पे चलने दे सकते हैं इससे आपके channel पे कभी भी कोई भी problem नहीं आएगी साथ ही काफी सारी लोग को यह भी लगता है कि content id copyrighted अगर आपके channel पे आता है तो इससे आपके channel पे कोई problem होगी तो friends मैं आपको साफ साफ बता दूँ कि content id कलेम से कभी भी हमारे channel पे कोई भी problem नहीं होती है या तक कि जो हमारे YouTube चैनल का status है वहाँ पर भी copyright strike नहीं आती है अब friends मैं आपको एक important बात बता देता हूँ अगर friends आपने किसी भी song को या कहीं से भी कोई भी video copy करके अपने channel पे upload किया और इसका content id मैच नहीं हुआ इसके बात कभी भी अगर उस owner ने आपकी video को देखा जिसका भी आपने content अपनी video में लगाया है तो वो जब आपके channel पे copyright strike manually करेगा तो वो आपके channel पे copyright strike आएगा उससे आपके channel पे बहुत फर्क पड़ेगा और आपके channel पे one copyright strike आ जाएगी तो अगर manually कोई भी आपके channel पे अपना content देखता है और उस पे अगर वो copyright content claim करता है तो आपके channel पे copyright strike आ जाएगी और इसी तरह से अगर आपके channel पे three copyright strike आ गई तो आपका channel हो जाएगा permanently disabled तो फिलाल content ID अगर match होती है इससे अगर copyright content ID के लिए माता है तो इससे आपके चैनल पे फिलाल कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है तो आज की वीडियो फ्रेंड्स मैं आपको यही सब बताने वाला था तो मीनद है फ्रेंड्स यह वीडियो आपको पसंद आगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीस वीडियो को like share ज्रूar करें और नए वीडियो के लिए को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं तो मिलतें किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए thank you